गाइज़ एप्पल ने यहाँ पे अपना एयरपॉड प्रो फर्स्ट जनरेशन 2019 में लॉन्च किया था, जो कि काफ़ी पॉपुलर हुआ था। जैसा कि आप यहाँ पे देखते हैं, मेरे पास एयरपॉड प्रो फर्स्ट जनरेशन है। आज हम लोग बात करेंगे इसके बारे में कि हमें 2023 में Airpods pro first generation लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। जैसा कि आप लोगों को पता होगा, AirPod pro second generation Apple ने लॉन्च कर दिए हैं। तो ये 2019 में लॉन्च हुए थे, तो हमें क्या इतना पुराना एयरपॉड्स लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, इसकी सारी जानकारी देंगे और सारी बात करेंगे यहाँ पे कि इसके क्या क्या प्लस पॉइंट्स हैं और क्या क्या आपको इसमें ड्रॉबैक्स देखने को मिल जाते हैं। हेलो गाइज़, मेरा नाम जुनैद है, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप लोग? तो चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे इसकी बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन के बारे में। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये वाइट कलर में बहुत ही प्यारा लगता है, इसकी आप फिनिशिंग देख सकते हैं कितनी कूल है। यहाँ पे बैक साइड में देखेंगे तो आपको पीछे साइड में देखने को मिल जाएगा लिखा हुआ design by Apple in California, assembled in China. एक आपको यहाँ पे बटन देखने को मिल जाएगा जिससे आप अपने आईफोन में इसे पेयर कर सकते हैं बहुत ही ईजिली। फ्रंट की बात करें तो फ्रंट में आपको एक एलईडी इंडिकेटर देखने को मिल जाता है जो कि आपकी चार्जिंग और बैटरी लो वगैरह ये सब दिखाता है, यहाँ पे आपको इंडिकेट करता है। नीचे साइड में देखेंगे तो आपको यहाँ पे एक लाइटनिंग पोर्ट देखने को मिल जाएगा जिसकी हेल्प से आप इसमें चार्जिंग कर सकते हैं। इसको ओपन करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे एयरपॉड्स कितने अच्छे लग रहे हैं यहाँ पे रखे हुए। चलिए इसे हम लोग बाहर निकाल लेते हैं। तो बात कर लेते हैं एयरपॉड के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें आपको फ्रंट में एक जाली देखने को मिल जाती है और नीचे साइड में आपको एक सेंसर देखने को मिल जाता है जो कि आप अपने ईयर में जब लगाएंगे तो ये डिटेक्ट करेगा कि आपने इसे पहन लिया है। बैक साइड में आपको एक जाली देखने को मिल जाती है जो कि ट्रांसपेरेंसी के मोड में आपको काफ़ी हेल्प करती है एयर पास करने के लिए। नीचे साइड में देखेंगे तो आपको ये चार्जिंग के कनेक्टर दो देखने को मिल जाते हैं जिसकी हेल्प से ये चार्ज होता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना छोटा इसका स्टैंड है। और पास से आपको दिखाते तो यहाँ पे आपको एक बटन देखने को मिल जाता है। ये प्रेशर सेंसिटिव है, जैसा कि आपको आईफोन 7 में देखने को मिलता था, बटन दबता नहीं है, लेकिन यहाँ पे आप जब इसे प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आपको एक टैप्टिक की फील आएगी जिससे आपको लगेगा ये बटन प्रेस हो रहा है, लेकिन यहाँ पे कोई बटन नहीं है, बस एक जगह दी हुई है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सिलिकॉन टिप है, आप इसे हटा भी सकते हैं बहुत ही ईजिली और लगा भी सकते हैं। दोस्तों इन सिलिकॉन टिप को हटाना और लगाना बहुत ही ईजी है, आपको ऐसे करके इन्हें ऐसे प्रेस करना है और ये खुल जाएंगे। और इसको लगाना है तो आपको ऐसे इसको अलाइन करके जैसे ही आप प्रेस करेंगे ये अंदर आपके लग जाएंगे। बहुत ही ईजी है। इसके साथ आपको काफ़ी ईयर टिप्स देखने को मिल जाएंगे, आप चेंज कर सकते हैं अपने ईयर के अकॉर्डिंग, आपका ईयर छोटा है या फिर बड़ा है। दोस्तों अभी बात कर लें डिज़ाइन के बारे में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके जो पहले के जनरेशन है एयरपॉड्स के, आप यहाँ पे देख सकते हैं इनका शेप और इसके शेप में काफ़ी डिफरेंस है। यहाँ पे ओपन करके आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारे एयरपॉड्स हैं काफ़ी डिफरेंट हैं। ये हमारा फर्स्ट जनरेशन है और यहाँ पे हमारा Airpods pro है। तो इनको निकाल के भी दिखा देते हैं। यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो हमारे Airpods pro हैं कुछ इस तरह से आते हैं। इसका जो स्टैम्प आप यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी छोटा है। और हमारे जो पहले के एयरपॉड्स हैं उनको भी आपको यहाँ पे निकाल के दिखा देते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे इन दोनों को कंपेयर करेंगे तो इनका जो साइज़ है और डिज़ाइन है काफ़ी अलग आपको देखने को मिल जाएगा।
यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। ये जो हमारे ईयरफोन है ये हमारे डायरेक्ट कान में लग जाते हैं, इसमें आपको कोई भी सिलिकॉन टिप देखने को नहीं मिलती है। Airpods pro जो हमारे फर्स्ट जनरेशन है इसमें आपको एक सिलिकॉन टिप देखने को मिल जाती है और काफ़ी फीचर्स यहाँ पे आपको सपोर्ट करता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो गाइज़ अभी बात कर लेते हैं Airpods pro के फीचर्स के बारे में। तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं आपके Airpods pro में। तो आपको यहाँ पे कंट्रोल सेंटर डाउन करना होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं वॉल्यूम के आइकन पे आपको Airpods pro बने हुए देखने को मिल जाएंगे। इसे आप ओपन कर लीजिए, लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आपको इसके फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। आपको स्पेशल ऑडियो का सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिल जाता है, नॉइज़ कैंसिलेशन का आपको यहाँ पे सपोर्ट देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको ट्रांसपेरेंसी मोड देखने को मिल जाता है, जिससे आप अगर ट्रांसपेरेंसी पे रखते हैं तो आपको बाहर की आवाज़ और एयर वगैरह सब आपको सुनाई देगी इसमें। और आप यहाँ से इसे ऑफ कर देंगे तो आपको यहाँ पे कोई भी बाहर की आवाज़ आपको सुनाई नहीं देगी। इसका जो नॉइज़ कैंसिलेशन है बहुत ही मज़ेदार है, सबसे बेहतरीन फीचर मुझे ये लगा। इसको ऑन करते ही मुझे बाहर का सारा साउंड जो है सुनाई नहीं देता है। बहुत ही अच्छा फीचर है ये। आप अगर जिम वगैरह में जाते हो या फिर आप काफ़ी लाउड वाले एनवायरनमेंट में हो तो आप इसे लगा करके जैसे ही आप यहाँ पे नॉइज़ कैंसिलेशन पे टैप करेंगे आपको बाहर की जो भी आवाज़ें हैं वो आना बंद हो जाएंगी। ये फीचर मुझे बहुत ही प्यारा लगता है इस एयरपॉड्स का। पहले मैं एयरपॉड फर्स्ट जनरेशन यूज़ करता था जिसमें आपको सिलिकॉन टिप देखने को नहीं मिलती है, तो ये मुझे बहुत काफ़ी कंफर्टेबल लगते थे। लेकिन उसके बाद जब से मैंने एयरपॉड प्रो यूज़ करना चालू किया है तो मुझे ये भी काफ़ी कंफर्टेबल लगते हैं। मैं जब भी यहाँ पे मुझे बाहर की आवाज़ सुननी होती है तो मैं यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी मोड पे डाल देता हूँ इसे और मुझे बाहर का सारा साउंड सुनाई देने लगता है और एयर भी हमारे कान में आने लगती है। कहाँ से आती है मुझे नहीं पता, लेकिन यहाँ पे आपको एयर भी देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे एप्पल ने काफ़ी सारी यहाँ पे जालियाँ दी हुई हैं जिसकी हेल्प से आपके ईयर में कोई भी वैक्यूम वाला सिस्टम आपको नहीं देखने को मिलेगा। बहुत ही अच्छे से आपकी एयर पास होती है यहाँ पे, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। अगर आप लोग यहाँ पे एक विदाउट ईयर टिप वाले ईयरफोन यूज़ करते थे, उसके बाद आप अगर इसे यूज़ करेंगे तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी, जैसा कि मैंने यहाँ पे एक्सपीरियंस किया है। दोस्तों ये बात करते हैं Airpods pro के स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो यहाँ पे आपको एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन देखने को मिल जाता है एयरपॉड प्रो में। ट्रांसपेरेंसी मोड का फीचर आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आप स्पेशल ऑडियो को भी यहाँ पे यूज़ कर पाएंगे इस एयरपॉड पे। बात करें चिपसेट के बारे में तो यहाँ पे आपको एच वन चिपसेट देखने को मिल जाता है, जो ये काफ़ी पावरफुल है। और इसकी कनेक्टिविटी की बात करें तो इसकी कनेक्टिविटी काफ़ी सीमलेस है। यहाँ पे आप जैसे ही अपने एयरपॉड्स को इसके केस के निकालते हैं और जैसे ही आप इसे अपने ईयर में लगाएंगे, आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही जल्दी डिटेक्ट कर लेता है कि आपका एयरपॉड आपके ईयर में लग चुका है। तो इसकी कनेक्टिविटी काफ़ी सीमलेस है। आप अगर अपनी मल्टीपल डिवाइसेस में एयरपॉड्स को कनेक्ट किए हुए हैं तो आप जैसे ही स्विच करेंगे डिवाइसेस टू डिवाइसेस आपको ये उसमें कनेक्ट होता हुआ देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। Airpods pro को अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ करने के लिए आप यहाँ पे सेटिंग्स में चले जाएंगे। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा Airpods pro का, उस पर आप टैप करेंगे तो यहाँ पे आपको कस्टमाइजेशन की पूरी यहाँ पे लिस्ट देखने को मिल जाएगी। आप अपने अकॉर्डिंग इसे कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं और इसमें क्या-क्या चीज़ें सपोर्ट करती हैं एयरपॉड प्रो में, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे सेटिंग्स में देखने को मिल जाएगा। इसका मॉडल नंबर, नेम, सारी चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है।
दोस्तों अभी बात कर लेते हैं इसकी बैटरी के बारे में, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है किसी भी वायरलेस ईयरबड्स के लिए। तो यहाँ पे आपको 519 mAh की बैटरी देखने को मिल जाएगी। और बात करें इसके कॉलिंग के बारे में तो आप इसे 18 घंटे तक कॉलिंग पे यूज़ कर सकते हैं, जो कि काफ़ी बड़ी बैटरी आपको देखने को मिल जाती है। आपको इसमें कोई भी बैटरी का इशू देखने को नहीं मिलेगा। काफ़ी बड़ी बैटरी है, यहाँ पे आप इसे सिंगल चार्ज में काफ़ी टाइम्स तक यूज़ कर पाएंगे अपने ईयरबड्स, जो कि काफ़ी अच्छी बात है।
दोस्तों यहाँ पे आपको इन एयरपॉड्स में वायरलेस चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। आप जैसे ही इसे वायरलेस चार्जर पे रखेंगे आपके जो एयरपॉड्स हैं वो चार्ज होने लगेंगे। यहाँ पे आपको इंडिकेटर लाइट जो है आपको इंडिकेट करेगी। यहाँ पे आप इसे लाइटनिंग पोर्ट से चार्ज कर ही सकते हैं, साथ ही साथ यहाँ पे आप इसे वायरलेसली भी चार्ज कर पाएंगे, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। दोस्तों बहुत ही प्यारे ईयरफोन हैं ये एप्पल के, जो कि कनेक्टिविटी के मामले में मास्टर हैं। कनेक्टिविटी के मामले में आपको इनसे बेटर ईयरफोन कहीं देखने को नहीं मिलेंगे। तो ये कोई स्पॉन्सर्स वीडियो नहीं है, ये मैंने खुद अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर किया है। ये छोटी सी वीडियो थी हमारे Airpods pro के रिव्यू के बारे में कि आप लोगों को 2023 में इसे लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो काफ़ी प्यारे ईयरफोन हैं ये, आप इनके लिए जा सकते हैं। एक आईफोन यूज़र हैं आप तो बहुत ही अच्छा आपको इनका एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। तो दोस्तों कैसी लगी हमारी आज की ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.